Hello friends, welcome to my YouTube channel S W G study with Gurucools. और आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं that is the processes of thinking. तो फ्रेंड्स, प्रोसेस ऑफ थिंकिंग होता क्या है? Thinking process एक ऐसा मैकेनिज्म है, एक, एक ऐसा चैनल, एक ऐसा ज़रिया है जिसकी वजह से हम जो अपनी नॉलेज को वर्बलाइज कर सकते हैं, अपने आइडियाज़ को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट उनको कम्युनिकेट कर सकते हैं। हम कम्युनिकेट कर सकते हैं, एक दूसरे को बता सकते हैं कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को कि किस वजह से क्या चीज़ होती है और क्यों हो पा रही है, and due to which we can suggest the feasible solution to the problem, जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम के हम सोल्यूशंस निकाल पाते हैं। ये हमारी सोच ही है, ये हमारा Thinking process ही है जो कि हमारी नॉलेज को वैलिडेट करती है। अगर आप एक बार सोचिए कि अगर आप सोच ही ना पाएँ तो आप कैसे अपनी नॉलेज को वैलिडेट कर पाएंगे, कैसे सामने वाले इंसान को पता चलेगा कि आप पे कितनी नॉलेज है, आप कैसे पेपर में लिख पाएंगे, आप कैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे पाएंगे, आप क्या इंटरव्यू में दे पाएंगे। So it is all because of our thinking processes जिसकी वजह से हमारी नॉलेज वैलिडेट होती है। It enables an individual to create knowledge and build the ideas and the connections between the different different ideas, different different viewpoints के बीच में connections भी find कर पाते हैं। That is because of the thinking process. Now there are various kind of thinking processes जो कि हम daily day to day life में use करते हैं। जैसे कि हम देख लेते हैं कुछ मेन क्या है, judgment, judgment है, Rationalization है, inner-speech है, एब्डक्टिव रीजनिंग है, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है, adaptation, analogy, argument, analysis, assessment, attitude, और भी इनके बियॉन्ड है, बट मैंने कुछ मेन प्रोसेस को थिंकिंग किया है। बट आज मैं है जो है सिर्फ main three types of thinking process जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम मैं वो डिस्कस करने वाले हूँ। That is the judgement, rationalisation and inner speech, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है। So let's discuss the first process जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, that is the judgement. तो जब हम judgement की बात करते हैं, एक ऐसा मेंटल प्रोसेस है, एक ऐसी हमारी दिमागी प्रक्रिया है जिससे कि हमारा माइंड कंपेयर करता है टू और मोर आइडियाज़ को, कोई भी दो कंसेप्ट को, कि हमारे लिए क्या बेटर है, ये सही है या वो सही है। और ये जो judgement है हम डेली यूज़ करते हैं कि हम क्या करें, ऑफिस मेट्रो से जाएं, बाय कार से जाएं, ट्रैफिक कब कहाँ मिलेगा, ट्रैफिक यहाँ ज़्यादा है तो दूसरा डाइवर्ट कर ले। तो ये judgement जो मेंटल प्रोसेस है हम डेली यूज़ करते हैं and every now and then करते रहते हैं। क्यों? क्योंकि इससे जो है we can find out the relationship between the two things और टू क्वालिटीज़, जिसके बीच, जिसके बेसिस पे हम डिसीजन ले पाते हैं। We combines two और मोर डिस्टिंक्टिव नोशंस, परसेप्ट्स और आइडियाज़, जिससे कि हमारी कोई भी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम जो है सॉल्व आउट हो जाती है। जैसे कि स्काई इज ब्लू, एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है judgement का। इसमें क्या है, दो परसेप्ट या दो कॉन्सेप्ट कंबाइन हो रहे हैं, that is one is the sky. Sky कैसा होता है, जब छोटा बच्चा होता है उसको नहीं पता होता स्काई, उसको पेरेंट्स बताते हैं देखो बेटा वो स्काई है, है ना, स्काई ऐसा दिखता है। फिर उसको ब्लू, ब्लू कलर का कंसेप्ट समझ में आता है कि ब्लू कलर कैसा दिखता है। फिर उसको बोलते हैं स्काई इज ब्लू, तब वो कंसेप्ट बना पाता है कि स्काई ब्लू होता है, ब्लैक या रेड नहीं होता है। So this is the judgement process जो कि हम डेली यूज करते हैं। Next is the rationalization. Now rationalization क्या है? Rationalization एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कि हम अपने डिसीजंस जो लिए हुए हैं उसके एक्सेप्टेबल रीजंस फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम रॉन्ग एक्शंस ले लेते हैं, हमें पता भी होता है क्योंकि बहुत सारे ऐसे सीक्रेट मोटिव होते हैं जो इंसान दूसरे को नहीं बता सकता, कंसील करके रखता है। They conceal the secretive motive in order to escape the self reproach and reproach of other. जैसे कि हमारे सोसाइटी में बहुत नॉर्म्स हैं कि सबको दयालु होना चाहिए, लड़ाई नहीं करनी चाहिए, सबके साथ मिल बांट के रहना चाहिए, बट हमेशा अक्सर नहीं होता, जेलेसी नहीं होनी चाहिए, बट कुछ कुछ ईर्ष्या के जो वो तत्व है वो सब में रहते हैं, बट वो उसको एक्सप्रेस नहीं कर सकते, तो वो उसको रैशनलाइज करने की कोशिश करते हैं, जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं एक रॉन्ग एक्शन को which conflicts the standard generally accepted by the society. Criticism से बचने के लिए या फिर सोसाइटी ने जो नॉर्म सेट किए हुए हैं उनके जो डिसीजन लिए उनसे भिन्न ना हो, डिफरेंट ना हो, सिमिलर हो, इसीलिए वो Rationalization का यूज़ करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई भी प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर का कोई भी पॉलिटिशियंस है जो अपने किसी भी रिलेटिव को हायर कर लेते हैं, अपने किसी भी पोजीशन पे हायर कर लेते हैं, क्या कह के वो बहुत रिलायबल है, वो ये फलाना फलाना काम कर सकता है, इररेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि उससे भी बेटर क्वालिफिकेशन किसी और के पास है, बट वो Rationalization देते हैं कि नहीं मेरा बिलीफ सिस्टम है ऐसे। और ये जो चीज़ है Rationalization, हम और आप बच्चे बूढ़े सब यूज़ करते हैं। जैसे कि बच्चे जो हैं फ्रेंड्स के पीयर प्रेशर में आके हाँ टू हाँ मिला देते हैं, स्कूल में एब्सेंट हो जाते हैं तो ये नहीं बोलते कि मन नहीं था, बट बोलते हैं हम सिक हो गए हैं। ऑफिस में भी जब हम जाते हैं तो बोलते हैं कि हम सिक हो गए थे, घर में कुछ इश्यू आ गया था, बट एट टाइम्स होता है कि हम ऐसे ही ऑफ ले लेते हैं। So it is an example of the rationalization. Next is the inner speech. Now most of the times ऐसा होता है कि जब हम सोच रहे होते हैं तो बोल भी रहे होते हैं। सो इट्स कॉल्ड हमारी अंदरूनी आवाज़, तो ये बहुत डिस्कस किया जाता है। We talk to our self more और लेस वाइल थिंकिंग, तो उसको बोलते हैं inner speech. We often mutter words and make inaudible speech movements while we carry out the thinking. ऐसा अक्सर होता है कि जब हम सोच रहे होते हैं तो बोल भी रहे होते हैं। जैसे जब मैं एग्जाम देती थी तो मेरे माइंड में जो भी इस क्वेश्चन का आंसर आ रहा होता था सब्जेक्ट, तो मैं बोल बोल के लिखती थी। सो दिस सेज कि हमारी जो थिंकिंग है वो inner-speech के साथ साथ चलती है। ऐसा भी रखा गया है। But these facts prove that thinking and inner speech very often go together. तो माना जाता है कि थिंकिंग और जो हमारी inner-speech है साथ साथ में चलती है। एंड ये जो है विद और विदाउट लैंग्वेज हो सकती है। कभी-कभी लैंग्वेज के साथ जैसे हम बोलते हैं वेरी एक्टिवली, और कभी-कभी ऐसा होता है कि हम इतना तेज़ सोच रहे होते हैं, हमारी जो थॉट है वो इतनी एक्टिव और फास्ट होती है कि हमारी inner-speech उसके साथ मैच नहीं कर पाती और हम जो है फ्रेगमेंट्री बोलते हैं, फ्रेगमेंट्री में टूटे टूटे शब्दों में, जो कि सामने वाला नहीं समझ पाता। बट हमारा जो है वो ऑटोमेटिक प्रोसेस रहता है कि हम सोच रहे हैं और बोल भी रहे होते हैं। बट इसका एक दूसरा एस्पेक्ट ये है कि कभी-कभी नॉन लिंग्विस्टिक होते हैं, मतलब हम बोलते नहीं हैं। सो वी कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे दिमाग में वो चीज़ चल रही होती है और एकदम बोलते हैं एकदम टंग टाई हो गई, बिल्कुल ज़ुबान पे है वो शब्द, वो ज़ुबान पे है इसका नाम, हमें याद ही नहीं आ रहा है। उस टाइम पे क्या होता है, हमारी जो inner-speech है या फिर और जो हमारे थिंकिंग वो साथ नहीं देते हैं, ऐसा भी समटाइम्स होता है। एंड एट टाइम्स क्या होता है कि बिल्कुल सिंक्रोनसली चल रहे होते हैं, जैसे एक्सटेम्पोर और स्पीच जब होती है, जब हमें कोई चीज़ सामने देख के बोलनी होती है तो हम सोच भी रहे होते हैं और बोल भी रहे होते हैं। So thinking goes ahead and speech follows it. तो sometimes we read pages without understanding. कभी-कभी हम जस्ट पेजेस या बुक कोई ऐसी ही रीड कर लेते हैं, अक्सर हम अपनी एकेडमिक बुक ऐसे ही रीड करते रहते हैं, समझ में नहीं आता, बट वो उस टाइप की आ, क्या बोलते हैं एक्टिविटी भी होती है। सो थिंकिंग एंड रीडिंग जो है do not agree with each other, ऐसा भी होता है। सो, जो हमारी inner-speech है, हमारी जो Thinking process है वो बहुत वर्सटाइल है, बहुत वेरिएबल है inner-speech के साथ। कभी-कभी हम inner-speech के साथ काम करते हैं, कभी-कभी जो है हमारी थिंकिंग इतनी फास्ट होती है कि inner-speech जो है फ्रेगमेंट्री हो जाती है, स्लो डाउन हो जाती है, टूट टूट के आती है। एंड कभी-कभी जो सिंक्रोनसली बहुत अच्छे से, जैसे बहुत अच्छे ओरेटर्स होते हैं जिनकी बड़ी अच्छे से Thinking process चलती है, जो सोच रहे होते हैं वो बोल भी रहे होते हैं। तो friend these were the major three important thinking process जो हम डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी एंड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट uh, साबित होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, कमेंट कर दीजिए एंड फीडबैक दीजिए। Thank you.